हैलो मेरी त्यारी दोस्तो आज मैं आपके लिए लेकर है इस शूपर क्रस्पी स्पॉंजी राइस बड़ा की रेसिपी यह अंदर से बहुत ज़्यूद इस शौप्ट होते हैं ओपर से बहुत ज़्यूद ज़्यूद क्रस्पी होते हैं और यह खाने में बहुत ही टेस्टी राइस वड़ा को आप सामर के साथ, नारिल के चट्णी के साथ आप किसी के साथ भी खा सकते हैं, यह बहुत ही टेसी लगते हैं, अब हो जल्दी बनका तयार भी हो जाते हैं, तो चलिए देखते हैं कि यह सूपर स्पॉंची वड़ा कैसे बनते हैं, चावल के वड़े बनान इस cup से हमने दही डाली थी, उसी cup से हम डाल देंगे इसमें 1 cup पानी और mix कर देंगे इसको अभी बैटर मुझे थोड़ा सा गारा लग रहा है, तो अभी इसमें 1 cup पानी मैं इसमें और डाल दूँगी हमें बड़ा बलाने के लिए बैटर एकदम पतला चाहिए इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे इसमें एक भी लंप्स नहीं रहना चाहिए ये हमारा चावल का आठा पानी में और दही में अच्छे से मिक्स हो गया है इसमें एक भी लंप्स नहीं है अब इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा नमक, नमक आप अपने टेस्ट के नुसा डाल सकते हैं थोड़ा सा डालूँगी मैं यहाँ पर जीरा, आप जीरे की जग़ा पर अजवाइन का भी यूज़ कर सकते हैं अब मैं यहाँ पर डालूँगी थोड़ी सी कसूरी मैती, आप कसूरी मैती की जग़े धनियका भी यूज़ कर सकते हैं कसूरी मैती की खुश्बू बहुत ही अच्छी आती है और बड़ा खाने में बहुत ही टेस्ट लगते हैं और यह सारी चीज़ों को अच्छी से मेक्स कर देते हैं यह हमारी सारी चीज़े अच्छी से मेक्स हो गई है अब इसमें मैं डालूँगी थोड़ी सी हींग, रीवा दाखी अच्छी खुश्बू आती है और बड़ा भी बहुत टेस्ट लगते हैं कहने में यह हमारी सारी चीजे मेक्स हो गई है और यह हमारे बड़ा का बैटर बन का तयार हो गया है आप देख सकते हैं इसकी consistency देख सकते हैं इसको जब हम इस तरह से नीचे गिरा रहे हैं तो यह एक साथ सारा गिरा है इसी तरह की बड़ा की हमें consistency चाहिए अब हम next process की तब चलते है अभी हमने रख दी है कड़ाई, जो हमने बैटर बनाया था चावल का कड़ाई में डाल देंगे इस तरह से इसको लगाता चलाते रहें जब तक कि ये गाड़ा नहीं हो जाता इसी तरह हम ऐसे लगाता चलाते हुए डोगी कंसिस्टेंसी तक लाना है ये देखिए हमारा चावल का बैटर एक दम गाड़ा हुए है ये डोगी कंसिस्टेंसी में आता जा रहा है ये देखिए ये बिल्कुल डोगी कंसिस्टेंसी में आ गया है अब हम गैस फ्लेम ओफ कर देते हैं और इसको निकाल लेते हैं डो को हम प्लेट में निकाल लेते हैं, जिसे कि यह थोड़ा से जल्दी थंडा हो जाए, थोड़ा सा हम इसे फैला देंगे, जिसे कि यह हलका से थंडा हो जाए, उसके बाद हम इसके बड़े बनाने स्टार्ट कर देंगे, डो हमारा हलका से थंडा हो गया है, अब हाथ को हम ओयल से या पानी से हलका सा इसको गीरा कर लेंगे, थोड़ा सा हम नीबू की बराबर मिक्सर लेंगे, थोड़ा सा नीबू की बराबर मिक्सर लेना है, इसको इस तरह से, थोड़ा सा इसको प्रैस करके इसे बड़े का शेप दे देंगे, इस तरह से, ये देखी कितना दूसरा बड़ा भी बनाएंगे इसको इसमें रख देते हैं फिर से हमें नीबू की बराबर होड़ा तोड़ा सा चिकना कर लेंगे तो được सकते हैं मिप्र शनकों पर चिंद बेज़ma कर देंगे दो यह हमारा दूसरा बड़ा बनके तैयार हो गया हैं इसी तरह हम सारे बड़े बना का तयार कर लेंगे यह हमारे सारे बड़े बन का तयार हो गए हैं अब हम इनको डीप फ्राइ करने की तरफ चलते हैं बड़ों को सेखने के लिए हमने कड़ाई में ओईल कर दिया है ओईल को हम गरम होने देंगे मीडियम करम ओयल पर हम अपने बड़ो को सेकेंगे ओयल हमारा गरम हो गया है अब हम इसमें बड़ो को डालेंगे बड़ो को हमें एक साथ नीड आलेंगे दो दो तीन तीन करके हम बड़ो को सेकेंगे एक साथ अगर बड़ों को हम डाल देंगे तो आपस में चिपक सकते हैं इसलिए हम दो दो तीन तीन करके बड़ों को सिखेंगे बड़ों को एक साइट से सिखने देंगे उसके बाद हम इनको पलटेंगे बड़ों को पलड देते हैं ये हमने बड़ों को पलड दिया है, अब आमें इनको दूसरी साइट से भी सिखने देंगी, ये हमारे बड़े दूसरी साइट से भी सिख गए है, इस पर कलर भी इज़न गोल्दन ब्राओन हो गया है, अब आमीं को निकाल देते हैं, ये देखी कितने अच्छे सिखे हैं हमारे बड़े और कितना अच्छा कलर आया है इसी तरह हम बाकी के बड़ों को भी सेख लेंगे ये हमारे सारे बड़े बनका तयार हो गए हैं हमने इनको सर्फ कर लिया है मैंने इनको केले के पत्ते पे सर्फ किया है आप किसी में भी सर्व कर सकते हैं इसको मैंने सामर की साथ सर्व किया है सामर की साथ खाने में बड़ा बहुत ही टेस्टी लगते हैं और इसको बनाना भी बहुत इसी है अगर आपको मेरे बड़ा की रसीपी अच्छी लगी हो तो इसे एक बार ज़रूर ट्राय करें लाइक करें शेयर करें अगर आपने मेरे चैनल को अभी तर सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए साथ में बेल आइकन की बटन दवाना ना भूले जिससे कि मेरे हम नहीं वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेंगी तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बाई